अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rabia Zone. मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक बार फिर से टमाटरों को महफूज करने के लिए चार यूनिक तरीके, जिनको फॉलो करके आप अपने टमाटरों को एक साल तक महफूज बना सकते हैं। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा मज़ीद अच्छी अच्छी टिप्स और ट्रिक्स के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में लगे बेल के आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आपने पानी से टमाटरों को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है, इसकी डर्ट वगैरह हटा लेनी है। उसके बाद टमाटरों को ड्राई करके इस तरह से लंबाई के रुख काट लेना है। जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैं टमाटरों को पहले हाफ से काटती हूँ और फिर लंबाई के रुख काटती चली जा रही हूँ। इसी तरह से आप एक टमाटर के चार से छः से कर सकते हैं। मैं तमाम टमाटरों को काट रही हूँ, आप भी इसी तरह से काटिएगा। जब तमाम टमाटर आप लंबाई के रुख काट चुके हों तो फिर आपने इन टमाटरों को एक एयर टाइट बैग में इस तरह से डाल लेना है, जिस तरह से आप देख रहे हैं कि ये फुल भरे हुए नहीं होंगे, लेकिन ये एक दूसरे के ऊपर भी नहीं आएंगे। इस तरह से फैला कर आपने इसको रखना है, जिस तरह से आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से आप जब इसके अंदर टमाटरों को डाल चुके हों तो इसको लॉक कर दीजिए। इस तरह से पाउच बनाकर आप फ्रिज में स्टोर कर लीजिए और जब चाहिए हो अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक निकालिए और इस्तेमाल कीजिए। अब चलते हैं टिप नंबर टू की तरफ। यहाँ पर आपने फिर से टमाटर लेने हैं और इसको वॉश करके अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है और इसके और लंबाई के रुख नहीं काटना, इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेने हैं। जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैं टमाटरों को छोटे छोटे पीसेस में काट रही हूँ और इसको एक चॉपर में डालती चली जा रही हूँ। ये चॉपिंग जो है आप रफ़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। आप चॉपिंग में डालें और चॉपर में डालें और इसको जो है बग़ैर पानी के आप चॉप कर लीजिए। आपने इस तरह से पेस्ट बना लेना है। इस पेस्ट में बिल्कुल भी पानी शामिल नहीं होगा। टमाटरों के अपने ही पानी में आप इसको जो है पेस्ट इसका बनाएंगे और उसके बाद आप इसको आइस ट्रे में डाल देंगे, जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं। आप स्पून की मदद से आइस ट्रे को फिल कर लीजिए और फिर इस आइस ट्रे को आप फ्रिज में महफूज कर लें और अपनी ज़रूरत के मुताबिक जो है इसको निकालें और इस्तेमाल करें। टिप नंबर थ्री जो है उसमें फिर आपने टमाटर लेने हैं और वॉश करके साफ़ कर लेने हैं अच्छी तरह से। उसके बाद आपने एक कैंडल ऑन करनी है और इसका जो ऊपर का हिस्सा होता है यहाँ पर आपने इसके ड्रॉप्स गिराने हैं। होता यह है कि ये जो जगह होती है यहाँ पर एयर पास होती है टमाटर के अंदर।
जिसकी जिसकी वजह से टमाटर के ख़राब होने का ख़तरा बढ़ जाता है। जब आप कैंडल की वैक्स के साथ जो है इसके ऊपर तीन तीन ड्रॉप्स गिरा देंगे और इसके इस हिस्से को मुकम्मल तौर पर सील कर देंगे तो उससे ये होगा कि टमाटर के अंदर एयर पास नहीं होगी और टमाटर आपका लॉन्ग टर्म सेव हो जाएगा। जब आप टमाटर को इस तरह से वैक्स लगा चुके हों तो ये एक मिनट के अंदर अंदर वैक्स जो है वो ड्राई हो जाएगा। तो आपने एक इस तरह से एयर टाइट बैग लेना है और उसके अंदर टमाटरों को महफूज कर लेना है और एयर टाइट बैग जो है बंद कर देना है। ये हमारी चौथा तरीका है टमाटर को महफूज करने का। इसमें आपने टमाटरों को छोटे छोटे बारीक बारीक काट लेना है, जिस तरह से आप अंदाज़न काट सकते हैं। रफली काटना चाहें तो रफली काट लें, कोई इशू नहीं होगा, लेकिन साइज़ थोड़ा छोटा रखिएगा। ठीक है, जिस तरह से आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपने इसी तरह से टमाटर, तमाम टमाटरों को कटिंग कर लेनी है और उसको एक फ्राई पैन में डाल लेना है। जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इसी तरह से आपने तमाम टमाटरों को बारीक बारीक काट के फ्राई पैन में डाल लेना है। मैंने तमाम टमाटर काट लिए हैं और अब इसको फ्राई पैन में डाल लिया है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इसी तरह से आपने भी करना है। अब आपने फ्राई पैन को चूल्हे पर चढ़ा देना है और फ्लेम ऑन कर देनी है। जब टमाटर बॉईल होने लगे तो आप इसके ऊपर ढक्कन लगा दीजिए और आपने टमाटरों के अंदर पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना। आपने टमाटरों का पानी खुश्क करते चले जाना है और वक्तन फ़वक्तन इसमें चमचा चलाते रहें ताकि ताकि ये पेंदे में ना लगे। जब पानी मुकम्मल तौर पर खुश्क हो जाए तो उसके अंदर आपने कुकिंग ऑयल शामिल करना है, बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से आप ग्रेवी में कुकिंग ऑयल शामिल करते हैं। और कुकिंग ऑयल शामिल करके आपने चमचा मुसलसल चलाते रहना है यहाँ तक कि तेल अलग हो जाए और टमाटर से तेल जो है वो अलग नज़र आने लगे। जब ऐसा हो जाए तो आप फ्लेम बंद कर दें और पेस्ट को ठंडा करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में, ट्रे में या छोटे छोटे पैकेट्स बनाकर आप सेव कर लें। मैं यहाँ टमाटर का पेस्ट एक ट्रे में महफूज कर रही हूँ और उसके ऊपर क्लिंग शीट लगा दूँगी। अगर आप चाहें तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं और आप फ्रिज में इस पेस्ट को रखने के एक दो घंटे के बाद नाइफ़ से इसके ऊपर निशान लगा दें और फिर आप आसानी से जो है इसके पीसेस जो हैं वो निकाल सकेंगे अपनी ज़रूरत के मुताबिक। मैंने यहाँ पर चार तरीक़ों से आपको टमाटरों को फ्रिज में महफूज करने का तरीका बताया है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद अच्छी अच्छी टिप्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।